नमस्कार दोस्तों, स्वागत है open study परिवार में आप सभी का एक बार फिर से। ये है 75 days vocab challenge का 48वां दिन, ठीक है, 48th day है, जिसमें हम idioms And Phrases की 8th class discuss करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी तक हमारी 7 क्लासेस idioms And Phrases की हो चुकी हैं। सभी को गुड मॉर्निंग। और आज है 26 जनवरी 2024, तो सभी मेरे प्यारे भाई बंधुओं को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका दिन मंगलमय हो भगवान, और आप सभी लोग मिलकर के अपने देश के प्रति श्रद्धा बनाए रखें, देशभक्ति बनाए रखें, ठीक है। स्टूडेंट्स हमारे देश का फ्यूचर होते हैं, तो उनके लिए देशभक्ति बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। सभी लोग सेशन को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, और कमेंट करके बताना कि सेशन आपको कैसा लगा। पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, डे कोई सा भी हो, पढ़ाई तो आपको करनी ही है, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, शेयर कर देना। चलो आज की क्लास का, आज मैं जो वर्ड्स कराने वाला हूं, जो भी idioms And Phrases कराने वाला हूं, उसमें आर्म से रिलेटेड, नेक से रिलेटेड कुछ आपको idioms मिलेंगे। जैसे आर्म का मतलब <clears throat> एक तो आर्म होते हैं हथियार और एक होती है आर्म भुजा, ठीक है। तो एक आर्म चेयर जॉब कैसी जॉब होती है, ये मैडम क्या जॉब कर रही हैं, परामर्श दे रही हैं और परामर्श देने के पैसे ले रही हैं, है ना। मतलब ऐसा नहीं कि परामर्श देना टफ नहीं होता है, बट कुछ जॉब ऐसी होती हैं जिनमें काम बहुत कम होता है, कुछ नहीं, बस आराम से इंस्ट्रक्शन देना है। बॉस की जॉब हेक्टिक तो होती है, बॉस के ऊपर भी प्रेशर होता है, बट ज़्यादातर मतलब कुछ ऐसी जॉब भी होती है जिसमें पैसा ज़्यादा मिलता है, काम कुछ नहीं होता। कुछ लोग लकी होते हैं जिनको ऐसी जॉब मिल जाती है, तो उसको हम कहते हैं एन आर्म चेयर जॉब। एक ऐसी जॉब, आसान एवं अच्छी आय वाली नौकरी, एक ऐसी जॉब जिसमें इनकम ज़्यादा है, अच्छी है और हाई कंफर्ट है, उसमें टॉर्चर नहीं किया जाएगा, आपको परेशान नहीं किया जाएगा। एक और ईडियम होता है ऐसे ही आर्म से ही related, an arm chair critic. एक तो आर्म चेयर जॉब होती है, एक आर्म चेयर क्रिटिक होती है। ये क्रिटिक का मतलब होता है निंदा करना, क्रिटिसाइज करना। तो ऐसे विचार प्रकट करना जो सिर्फ विचार ही है, प्रैक्टिकल लाइफ में उनका कोई मतलब नहीं बनता, समझ रहे हो। एक ऐसी विचार, एक ऐसी सलाह देना, एक ऐसी क्रिटिसाइज करना या ऐसा सलाह देना जो किसी काम की नहीं है। बोलते हैं ना कि कुर्सी पर बैठे बैठे बातें करना तो अलग है, वहां जंग में जाके लड़ो तो पता चल जाएगा, वो वाला सिद्धांत। केवल सिद्धांतों के आधार पर हम ऐसे करके यहाँ से अपने इंडियन आर्मी को भेजेंगे, ऐसे करके मार देंगे। अरे भैया वहां पे जो मरेंगे ना, जो लड़ेंगे, उनसे जाके पूछो कि कितना जो है प्रैक्टिकल होता है। तो सिर्फ सिद्धांतों के आधार पर सलाह देना या अपना ओपिनियन रखना जो कि प्रैक्टिकल लाइफ में काम नहीं आता है, ठीक है ना, इसको कहा जाता है arm chair critic. Arm chair job, arm chair critic.
Lay down one's arms. अब भाई बिना प्लानिंग के आप युद्ध में जाओगे, हार गए, मरते जा रहे हैं हमारे लोग, तो हम सोचते हैं कि अब तो हथियार डाल देने चाहिए। तो जब हम हाथ खड़े कर देते हैं तो उसको बोलते हैं ले डाउन वंस आर्म्स। कोई अपने हथियार डाल देता है, इसका मतलब है वो हार स्वीकार कर लेता है। तो हार स्वीकार करना या आत्मसमर्पण करना ये होता है। देखो वाइट फ्लैग हार का होता है, जैसे अगर हम वाइट फ्लैग दिखा देते हैं तो हमने हार स्वीकार कर ली है, ठीक है। हाँ, ये याद रखना। अपने शस्त्र डाल देना यानी कि आत्मसमर्पण करना। अब इस व्यक्ति का चेहरा भी उतरा हुआ है क्योंकि ये हार गया। टू सरेंडर और टू कैपिचुलेट, कमजोर हो जाना, ठीक है ना जी। तो ले डाउन वंस आर्म्स। एक होता है ट्विस्ट समवन्स आर्म। आपने देखा होगा ट्विस्ट का मतलब होता है मोड़ना, आर्म मतलब भुजा। अगर कोई व्यक्ति काम नहीं करता तो हम जबरदस्ती उसके हाथ मरोड़ देते हैं कि सुन भाई काम कर वरना हाथ तोड़ दूंगा। ऐसे करके हम किसी की उंगली पकड़ के ऐसे मरोड़ देते हैं ताकि वो जबरदस्ती किसी काम को करवाना होता है। या मान लो किसी की कंधे पे गन रख दी, सुन भाई काम कर वरना उड़ा दूंगा। तो हाथ मरोड़ने का मतलब होता है किसी से आप कोई काम जबरदस्ती करवाना चाहते हैं, ये होता है ट्विस्ट समवन्स आर्म। मतलब जबरन किसी भी काम के लिए राजी करना, जबरदस्ती किसी काम को करवाना, forcefully. To force someone to do something by mistake, it hard for him to refuse. उस टाइम पे उसके लिए बहुत कठिन हो जाता है मना करना, क्योंकि भाई मजबूर हो जाता है वो व्यक्ति। To keep at arm's length, एक हाथ का फासला रखना है। स्कूल में प्रेयर गाते हैं, एक हाथ का फासला, हालांकि ऐसे करके होता है बट कुछ लोग बच्चे ऐसे कर लेते हैं। एक हाथ का फासला, इतनी डिस्टेंस बना के रखनी है। क्यों? क्योंकि मुझे इससे दूर रहना है, ये गलत आदमी है। जब किसी गलत आदमी से दूरी बनानी होती है, to keep at arm's length, उस व्यक्ति से हम क्या रहते हैं, दूर रहते हैं। तो दूरी बनाए रखना, ठीक है, दूरी रखना यानी कि दोस्ती ना रखना। सुनो, ये हंस रहा है, स्माइल कर रहा है, गर्ल्स स्माइल करती हैं, लड़कों को दूर रहना चाहिए अगर फ्यूचर चाहते हैं तो। बट ऐसा नहीं है, ये पिघल जाता है, ये सख्त नहीं है, जरा सा कोई स्माइल मार दे पिघल जाए। ऐसा बन के रहोगे सक्सेस हो जाओगे, ठीक है ना, सक्सेसफुल हो जाओगे। Avoid becoming too friendly और क्लोज, ठीक है, ज़्यादातर लोगों के साथ घुलना मिलना थोड़ा सा दूर रहना चाहिए, नहीं करना चाहिए ईजीली, क्योंकि कौन सही है कौन गलत है, अच्छे चीज़ अच्छे लोग अच्छी चीज़ें इतनी आसानी से नहीं मिलती हैं जो अपने आप चल के आए। ज़माना ऐसा है नहीं, कुछ गड़बड़ है, सस्पेंस क्रिएट किया। अब pain in the neck, pain in the neck, एक ऐसा व्यक्ति जिससे आप ऊब जाते हैं, बोलते हैं यार ये तो मेरे सर का दर्द बन चुका है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सर का दर्द बन जाते हैं, उसको कहते हैं एन इरिटेटिंग पर्सन। एक ऐसा व्यक्ति जो आपको परेशान करके रखा है, उसको हम कहते हैं पेन इन the neck. बोलते हैं यार तुम मेरा सर का दर्द बन चुके हो, ये एक सरदर्दी मैंने पाल रखी है।
तो एक ऐसा व्यक्ति जो कैसा होता है, इरिटेटिंग होता है, जिसकी वजह से आप परेशान हो जाते हो, असहनीय हो जाते हैं, ठीक है, पेन इन the neck. एक होता है up in arms. Up in arms का मतलब क्या होता है, जब हमें ज्यादा गुस्सा आता है, इस व्यक्ति को देख रहे हो कानों में से धुआं निकल रहे हैं, अत्यधिक क्रोध आना, क्रोध में होना, गुस्से में होना, खींचा हुआ, चिढ़ा हुआ, कड़ा विरोध करना, आप किसी भी चीज़ के प्रति अत्यधिक विरोधी हो जाते हैं, गुस्सैल हो जाते हैं, ठीक है, टू बी वेरी एंग्री, बहुत ज़्यादा गुस्से में। इसके पास कैसा फ़ोन है, इसमें कैमरा तो है ही नहीं है भाई, इसके पास फ़ोन कौन सा है जिसमें कैमरा ही नहीं है? कैमरा बना लेते हैं, ठीक है ना, ऐसा सही नहीं लग रहा यार, एक फ्लैश बना दो, बिना फ्लैश के कैमरे का कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। चलो, तो ये हो जाएगा ऐसा व्यक्ति जिसको विरोध आता है, तो मतलब गुस्सा आता है, उसको कहते हैं खींचा हुआ, चिढ़ा हुआ, गुस्से में। चलो आगे चलते हैं, अप इन आर्म्स हो जाएगा, ठीक है। Welcome with open arms, अरे आपका स्वागत है, आइए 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 आइए, इतनी दूर से ऐसे हाथ फैलाए खड़े हुए, इसका मतलब है आप किसी का वार्म welcome कर रहे हैं। वार्म welcome का मतलब होता है हार्दिक स्वागत करना। Welcome with open arms, आपका इतनी सुंदर महिला होगी, कोई भी हाथ फैला के स्वागत कर लेगा भैया, क्यों नहीं, है कि नहीं? तो ये होता है हाथ फैला के, मतलब गर्मजोशी से स्वागत करना। कोई अगर रिच पर्सन है, एक वैल्यूएबल पर्सन है, जैसे कि आपके घर अगर मोदी जी आए इस टाइम पे, तो मोदी जी का स्वागत कौन नहीं करेगा, है ना? कोई भी बड़ा आदमी होगा जिससे आपका फायदा होगा, तो हम उनका गर्मजोशी से स्वागत करते हैं, है कि नहीं? वैल्यूएबल होना, आपसे जब बड़ा इंसान होगा उसका स्वागत करते हैं, छोटे इंसान का कोई स्वागत नहीं करता है। कभी भी किसी के यहाँ जाओ, उससे बड़े बन के जाओ या उतनी वैल्यू लेके जाओ जितना आपका वहाँ पे स्वागत हो सके। अगर आपकी वैल्यू नहीं है वहाँ पे हमें नहीं जाना चाहिए, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, ये स्टूडेंट्स की लाइफ में बहुत होता है। बेरोजगार इंसान को सिर्फ वहाँ ताने मिलने वाले हैं। नेक एंड नेक, तुम वैसा ही मैं, बराबर हैं हम, कोई फर्क नहीं है, जितने तुम अमीर हो उतना ही मैं हूँ। तो इसका मतलब है नेक एंड नेक, मतलब बराबर होना, बराबरी का मुकाबला, दोनों एक जैसे, दोनों तरफ अगर कोई एक जैसे लोग मिल जाते हैं, है कि नहीं? Very close in a competition with neither of the two entities clearly in the lead. दोनों में से कोई भी आगे नहीं है, दोनों बराबर है, बराबर।
Breathe down one's neck, breathe down one's neck का मतलब होता है सिर पर सवार रहना, यानी कि सभी कार्यों पर नजर रखना। जैसे कि ब्रीथ डाउन वंस नेक, आज मान लो ऐसे आप कोई काम कर रहे हो, आपके पीछे से यहाँ गर्दन के बगल से हवा आ रही है, हवा, सांसों की हवा, तो समझ लो आपके पीछे ही कोई खड़ा हुआ, आप मुड़ नहीं सकते, ठीक है। कोई इंसान है, बॉस है आपका, और आपके पीछे से यहाँ से हवा आ रही है, तो कोई आपके नाक गर्दन के पीछे से ऐसे हवा ब्रीथ कर रहा है, सांस ले रहा है, इसका मतलब पीछे ही कोई खड़ा हुआ आपको देख रहा है, ठीक है। तो ये होता है सिर पर सवार होना, यानी कि आप पर नजर रखना, ब्रीथ डाउन वंस नेक, ठीक है। एक होता है stiff necked person. Stiff necked person, neck मतलब तो होता ही है गर्दन, स्टिफ नेक का मतलब ढीठ आदमी, ठीक है। एक ऐसा, अब देखो ये मना रहा बेचारा, ये मना रहा है, अब मैडम जी का मुंह देखो, नहीं हम नहीं, है ना, किसी भी चीज़ से ये रूठ गई है, मना रहा नहीं मान रहे, ढीठ है ना, हाँ घमंडी इंसान है भैया, स्टबर्न है, ऐसे लोगों से दूर रहा करो, ठीक है नहीं। चलो आगे चलते हैं। अप टू वंस नेक का मतलब क्या होता है? अप टू वंस नेक, ये <laughs> अप टू वंस नेक, ये कोरोना का टेस्ट चल रहा है। अभिभूत यानी कि पूरी तरह से, बोलते हैं ना कि यार खाना खाओगे, नहीं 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 नहीं, नाक तक झिकाऊंगा, मैं नहीं खाऊंगा। क्या मैं नाक तक झिकाऊं, इसका मतलब है ये ओवरलोडेड है, इसने इतना खा लिया कि अब जरा सी भी जगह नहीं है, चाहे इसके आगे कितना भी फेवरेट खाना रख दो ये नहीं खाएगा, नाक तक भरा हुआ है। तो अप टू वंस नेक का मतलब यहाँ गर्दन तक है ना, यहाँ तक भरा हुआ है, ठीक है। तो अब वो झिका हुआ है तो अब क्यों ही खाएगा। तो अभिभूत होना मतलब परिपूर्ण होना, पूरी तरह से प्रभावित, आप कह सकते हैं नियरली ओवरवेम्ड और अफेक्टेड बाय, पूरी तरह से किसी चीज से प्रभावित है। Up to one's neck. Neck of the woods, neck of the woods का मतलब क्या होता है? एक विशेष क्षेत्र कि सुनो भाई <clears throat> जहां तुम रहते हो, जैसे मैंने कहा दिल्ली, दिल्ली क्या है? दिल्ली पूरे भारत देश की गर्दन है। दिल्ली पे अटैक कर दो पूरा का पूरा मामला हिल जाएगा, क्योंकि वो राजधानी है भारत देश की। तो हम कह सकते हैं Delhi is the neck of boots for India. India के लिए दिल्ली क्या है, एक तरीके से इंडिया की गर्दन है, समझ रहे हो, यानी कि एक विशेष जगह है, एक पार्टिकुलर एरिया है, पार्टिकुलर एरिया है, आप ऐसे कह सकते हैं। तो नेक ऑफ the woods का मतलब होता है एक स्पेशल जगह। ऑल थम्स का मतलब है सब लोगों को जो चीज पसंद आ जाती है, सॉरी ऑल थम्स का मतलब होता है, हाँ, अनएक्सपीरियंस्ड पर्सन होता है। ऑल थम्स का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो अनाड़ी है, यानी कि क्लमजी है, तो फोटो से आप पता कर पाओगे इन्होंने अपने लैपटॉप पे ही क्या कर लिया, कॉफ़ी फैला ली, मतलब ढंग नहीं है। जो आदमी ढंग नहीं होता जिसके अंदर, फिजिकली ऑकवर्ड, अजीब सा है, ना चलने का ढंग, ना खाने का, ना पहनने का, तो ऑल थम्स कहते हैं कि यार ये व्यक्ति कैसा है, एकदम अनाड़ी है, अनएक्सपीरियंस्ड है, ठीक है, और इसको चीज़ों का ज़्यादा अनुभव नहीं है। एक होता है to show a clean pair of heels. To show a clean pair of heels का मतलब क्या होता है? गायब हो जाना। 9 2 11 होना मतलब गायब होना, भाग जाना, ठीक है। अब इसको कैसे याद करोगे? Clean pair of heels, heels मतलब अपने शूज वूज उठाए, भागा नहीं जा रहा था, अपने जूते वूते उठाए और भाग गया। क्लीन पेयर ऑफ हील्स का मतलब हो जाता है, ठीक है, ये बंदा भाग रहा है छोड़, टू एस्केप यानी कि रन अवे, 9 2 11 होना, छू मंतर हो जाना, ठीक है। To show a clean pair of heel. To make on bones about, इसका क्या मतलब होता है? To make on bones about का मतलब होता है जरा भी नहीं हिचकिचाना, अपनी ब्रेवरी से काम लेना, निडर होना। क्या होता है निडर होना? आप किसी के भी सामने कुछ भी प्रेजेंट कर रहे हो, कुछ भी बोल रहे हैं, कुछ भी स्पीच दे रहे हैं, बेझिझक, बिना हिचकिचाहट, उसको कहा जाता है to make on bones about, ठीक है, to make on bones about. Not to have any hesitation in, किसी भी काम को करने में किसी तरह की कोई हेजिटेशन नहीं होना। Work one's fingers to the bone, work on fingers to the bone. अब इस व्यक्ति को देखो कितने हाथ हैं, काम कैसा कर रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है, हर तरह की चीजों को मैंने, इसके पास फंड भी है, है ना, ये काम भी करता है, टाइम भी मैनेज कर रहा है, बुक्स भी पढ़ रहा है, खाना पीना भी रख रहा है, कॉल पे बात भी कर रहा है, है ना, लैपटॉप पे काम और आपसे भी बात कर रहा है, बहुत मेहनत करना। Work one's fingers to bone, हर छोटी चीज को टाइम देना, हर चीज को काम मतलब मैनेज करके रखना, हर चीज में मेहनत करना, ये होता है work one's fingers to the bone, ठीक है। बैक आउट ऑफ का मतलब क्या होता है? बैक आउट ऑफ का मतलब होता है मुकरना। मुकरने का मतलब होता है कि भैया हमने एक कॉन्ट्रैक्ट किया, एक अनुबंधन किया कि आप हमारे साथ मिलके काम करोगे, लेकिन वो व्यक्ति हमें छोड़ के चला गया, ठीक है ना, धोखा दे गया, कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया। तो ये होता है अपनी बात से मुकर जाना, अपने कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर देना, ठीक है ना। पहले बात हुई थी back out of, back out का मतलब होता है to withdraw from a commitment. आपसे जो कमिटमेंट किया है वो क्या हो जाएगा, उस कमिटमेंट से मुकर जाएगा, ठीक है ना, तो उसको बोलते हैं बैक आउट ऑफ। क्लियर है? अगर आप लोग इंस्टाग्राम यूज करते हैं आप इस आईडी को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है।
एक होता है बैक सीट ड्राइवर। आप गाड़ी चलाते हैं, पीछे कोई बैठा हुआ है, वो क्या करेगा, आपको आइडिया देगा, सुनो ऐसे चलाया करो, ऐसे करो, वैसे करो। जब कि उसको जीरो आइडिया है कि मैं कर क्या रहा हूँ। एक्चुअली जो प्रैक्टिकली जिस काम को कर रहा है उसको बेवजह का आदमी सलाह देता है। इसको कहते हैं अनचाही या बिना ज्ञान के मामलों में दखल देने वाला व्यक्ति। जिसको आइडिया नहीं है कि गाड़ी कैसे चलती है, उसको आता नहीं चलाना, लेकिन फिर भी वो उसको आइडिया देगा कि ऐसे चलाया करो। उसको कुछ भी उसकी ABCD कुछ नहीं पता है, फिर भी वो उसको आइडिया देगा कि ऐसे करो। इसको कहते हैं बैक सीट ड्राइवर, पीछे बैठा हुआ व्यक्ति, है ना। बैक समवन का मतलब क्या होता है? किसी व्यक्ति को बैक करना, मतलब समझते हो, समर्थन करना। बोलते कि यार ये मेरा बैकअप है, ये मेरी बैकबोन है। तो बैक समवन, किसी व्यक्ति का बैक बनना मतलब तू कर काम, मैं पीछे हूं, तो इस तरह को बोलते हैं बैक समवन, मतलब समर्थन करना, सपोर्ट करना। कोई बात नहीं, तुम इस काम को करो, मैं सपोर्ट करूंगा, तो बैक समवन होता है। हालांकि इसमें टू लगना चाहिए, टू बैक समवन, ठीक है, तो ये अच्छे से काम करेगा। तो टू बैक समवन मतलब किसी का सपोर्ट करना, पीछे से सपोर्ट करना। बैक स्टेयर्स गॉसिप का मतलब होता है फ्रंट में नहीं, पीछे, नौकरों के जो बीच में जो गपशप होती है ना पीछे, बॉस के अलावा। जैसे बॉस के आगे तो भाई जी हुजूरी करनी ही है, लेकिन जैसे ही बॉस मालिक नहीं होगा उसके बाद जो फिर गपशप चलती है ना नौकरों के बीच में, उस गपशप को हम कहते हैं बैक स्टेयर्स गॉसिप्स, ठीक है, back stairs gossips. Talk among servants. Back to square one का क्या मतलब होता है? बैक टू स्क्वायर वन, जहां के तहां, मतलब प्रारंभिक बिंदु पर लौटना। मान लो एक स्टूडेंट होता है या कोई भी एक व्यक्ति होता है, कोई भी काम यहां से शुरू करता है, खूब एक्सपीरियंस लेता है, फिर डाउनफॉल आते हैं, फिर आते आते वहीं पर आ जाते हैं। या हम घर से निकले ट्रिप का कुछ भी प्लान करके हम घूमे आए, फिर से वहीं आ गए, जहां से निकले वहीं पर आ गए, बैक टू स्क्वायर वन। आप जहां से निकले वहीं पर आ गए, बैक टू स्क्वायर वन। जहां से शुरू किया वहीं पर पहुंच गए, बैक टू स्क्वायर वन, जहां के तहां, ठीक है, to return to the starting point. Clear है भाई? बहुत कॉमन सी चीज है, back to square one. एक होता है फॉल बैक। तो फॉल बैक का मतलब तो सिंपली पीछे पलटना का मतलब होता है, पीछे लौटना अपनी चीजों पे, ठीक है। जैसे जो आप काम कर रहे हो एक तरीके से आपने पलट मतलब तुरंत बैक ले लिया, टर्न बैक, है ना, यू टर्न ले लेना। जैसे आपने कोई काम किया, आपको खतरा नजर आ रहा है, आपने तुरंत बैक मार दिया, तो उसको फॉल बैक बोलते हैं। या फिर आपने जो काम किया वो उल्टा तुम्हारे ऊपर ही आ गया, उसको भी फॉल बैक कहते हैं, ठीक है ना। एक होता है know something like the back of one's hand. अब देखो बैक से कितने सारे वर्ड्स बन गए, तो बैक के कई सारे मीनिंग है। एक तो बैक का मतलब वापस लौटना होता है, एक बैक होता है बैकअप, समझ रहे, सपोर्ट। तो किसी चीज से बहुत परिचित होना, मतलब आप किसी भी चीज को जानते हो, know something like the back of one's hand.
जैसे ये मेरा हाथ है, मेरे हाथ का बैक है ये, तो ये हमारा, हम इसको कितने अच्छे से जानते हैं, ऑब्वियसली यार अच्छे से जानते होंगे ना, तो किसी चीज़ को बहुत अच्छे से परिचित होना। ये बोलते हैं कि यार इससे मिला, अरे यार ये तो मेरे बैक हैंड की तरह है, मतलब मेरा जो हैंड है उसका बैक साइड है, तो हमेशा हम इससे काम करते हैं, कोई भी काम करेंगे तो ये हमारे आंखों के सामने रहता है। तो किसी भी चीज़ से अच्छे से वेल नोन कह सकते हैं, अच्छे से परिचित होना, know something like the back of one's hand. ये होता है to be very familiar with something, किसी चीज़ से हद से ज़्यादा फेमिलियर होना, ठीक है। एक होता है back to the drawing board, ये भी वही होता है जैसे आपने कोई एक्सपीरियंस लिया, कोई भी काम किया, फिर से हम वापस एक जगह पर आ जाते हैं, नए सिरे से रणनीति बनाना। जैसे मान लो कि जब इलेक्शंस आते हैं तो इलेक्शंस हार जाते हैं, हम एफर्ट्स डालते हैं, इलेक्शन मान लो कोई नेता है हार गया, तो वो फिर क्या करेगा, अपना अगले इलेक्शन की तैयारी करेगा, तब तक वो शांत रहेगा, आराम से चुनाव की तैयारी करेगा, और वो क्या करेगा, back to the drawing room, मतलब दोबारा से अपने ड्राइंग रूम में चला जाएगा, ड्राइंग बोर्ड, और दोबारा से चीज़ों की शुरुआत करेगा। पेपर फेंक दिया, दोबारा से बना रहे हैं। इसका मतलब हो गया किसी भी काम की शुरुआत फिर से करना, नए सिरे से रणनीति बनाना, ठीक है। Next, be glad to see the back of. हमें बड़ी खुशी होगी बैक ऑफ को देख के, मतलब व्यक्ति के जाने से खुश हो जाना। अगर आप जाएंगे तो हमें बड़ी खुशी होगी, अब अगर आप जाएंगे तो आपका बैक जो बैक है वो मुझे दिखेगा, यानी कि हम आपका जो है बैक देखना चाहते हैं, आप चले जाओ यहाँ से, हम आपका चेहरा नहीं देखना चाहते। तो किसी व्यक्ति के जाने की जो खुशी होती है, be glad to see the back of, किसी व्यक्ति के जाने की जो खुशी होती है, स्पेशली रिश्तेदारों में, जब रिश्तेदार ज़्यादा दिन तक घर पर रुक जाते हैं, फ्री का खाना पीना चल रहा है स्पेशल, है ना, टाइम और खाना पीना पैसे की बर्बादी चल रही, तो हम चाहते हैं कि अभी रिश्तेदार चले जाएं। ये गरीब घरों में अक्सर ऐसा होता है। To be happy when a person leaves, जब कोई व्यक्ति जाता है तो हमें बड़ी खुशी होती है, अगर तो इस इडियम का आप यूज कर सकते हैं। एक होता है bend over backwards, bend over backwards, हर संभव प्रयास करना। Bend over backwards का मतलब जो है कि जो भी चैलेंज आपके सामने आ रहा है आपने उसको फेस करने के लिए पूरी ताकत लगा रखी है, इसको कहते हैं बैक ओवर बैकवर्ड्स। क्या कहते हैं? बैक ओवर बैकवर्ड्स, ठीक है। पूरी ताकत लगा देना, हर संभव प्रयास करना, to make every effort to achieve something, किसी भी चीज को पाने के लिए आपने पूरी जान लगा दी है, ठीक है, इसको कहा जाता है।
एक और है आपका on the back foot. On the back foot का मतलब क्या होता है? देखो, अन्य लोगों या समूहों की तुलना में बदतर स्थिति में होना। जैसे आपने देखा एक क्लास में 20 लोग बैठे हुए हैं और 20 लोगों में सब लोग तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, सब लोग एवरेज हैं, एवरेज स्टूडेंट हैं, यानी कि थोड़ा थोड़ा जितना सिखाया जा रहा है सीख रहे हैं। इसमें से एक बच्चा ऐसा होता है वो हद से ज़्यादा कमज़ोर होता है। अब हद से ज़्यादा कमज़ोर होगा, टीचर की नज़रों में आ जाएगा, टीचर उसको इंडिकेट करेगा, 2-4 दिन संभालने की, समझाने की कोशिश करेगा, सिखाने की कोशिश करेगा, लेकिन उसको लगता है कि यार मेरे से हो नहीं पा रहा है, I am just like on the back foot. मतलब एक तरीके से मैं क्या हूँ, बाकी के लोगों से या जितना भी हमारा ग्रुप में जितने भी लोग हैं उन सबसे मैं बदतर स्थिति में हूँ, एट अ डिसएडवांटेज, यानी कि मुझे इस क्लास का पूरी तरह से एडवांटेज नहीं मिल पा रहा है या मैं इसका एडवांटेज नहीं ले पा रहा हूँ। बदतर स्थिति में होना बाकी के लोगों की अपेक्षा में। एक होता है फॉल बैक। अभी अभी हम फॉल बैक पढ़ के आए हैं, है ना, और ये भी एक तरीके से फॉल बैक होता है, आश्रय लेना। अब फॉल बैक अकेला अकेला यूज करोगे तो इसका मतलब होता है टर्न लेना, यू टर्न लेना, मुड़ जाना, वापस आ जाना। लेकिन फॉल बैक ऑन का मतलब होता है वापस आके कहीं पर जगह में शरण ले लेना, आश्रय लेना कि यार मुझे मदद की जरूरत है, मैं यहाँ पर कुछ टाइम के लिए ठहरना चाहता हूँ। तो इसको कहते हैं फॉल बैक ऑन। आप देखोगे ये रिजॉर्ट टाइप के बने हुए हैं, तो हम लोग जब भी कहीं पे जाते हैं तो हम एक जगह पे शरण लेते हैं, या तो पेड या फ्री, जो भी है। टू रिजॉर्ट टू समथिंग, किसी जगह के लिए, किसी चीज़ के लिए जब जगह दे देते हैं, ठीक है, आश्रय दे देते हैं कि कोई बात नहीं आप यहाँ पर रह लो, थोड़ा सा हमें चार्ज दे देना, ऐसे करके, तो इसको बोला जाता है, ठीक है ना, आश्रय लेना। बस खत्म, क्लास आज की ओवर होती है। किसी को भी अगर इसकी पीडीएफ चाहिए, open study Telegram channel join कर लीजिएगा, ठीक है भैया, ये आपके कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं। सभी लोग ओपन स्टडी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा अगर किसी को भी पेड बैच की ज़रूरत है तो, ठीक है ना, फाउंडेशन बैच अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं। बाकी उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा, सब कुछ क्लियरली समझ में आया होगा। Thank you so much, see you in the next session. एक बार आपको फिर से गणतंत्र दिवस 2024 की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, नमस्ते।